दोस्तों नमस्कार, आज की इस नए वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खाता यूज करते हैं तो किस तरह से statement निकाला जाता है। पूरे आप एक साल तक का निकाल सकते हैं आप अपना खाते का statement, यानी कि आप कह सकते हैं आप अपने खाते का पासबुक निकाल सकते हैं, वो भी ऑनलाइन घर बैठे। तो चलिए इस वीडियो को देख लेते हैं और क्या प्रोसेस होने वाला है statement निकालने के लिए। पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, तो चलिए हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आपको लिखना है online S B I dot com और ये वेबसाइट का link official State Bank of India का है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो यहाँ पे आने के बाद आपको जो है लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लॉगिन बटन पे क्लिक कर देते हैं और लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू टू लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। टू लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यूज़र नेम आपको इंटर करना है, पासवर्ड इंटर करना है। उसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस कैप्चे को इस बॉक्स में इंटर करना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे आपको क्लिक कर देना है। नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, तो यहाँ पे आपको ओटीपी यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। ओटीपी इंटर करने के बाद बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। आपको बता दूं, अगर आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे चेक here to balance पे, तो यहाँ पे आपको बैलेंस दिखा दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे आपका बैलेंस यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पे कैसे statement निकालते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको एक स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि थ्री डॉट का थ्री लाइन का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। फिर से देखिए माय अकाउंट एंड प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद इस पेज को थोड़ा सा ऊपर करना है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट statement, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है यहाँ पे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे अपना जो है आप सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे। ये देखिए मेरा सेविंग अकाउंट है, तो यहाँ पे हम जो है इस जगह पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बताया जाता है कि यहाँ पे आपको जो है अगर आपको डेट बाय सेलेक्ट करना है, डेट बाय माना कि अगर आपको इस डेट से इतना डेट तक निकालना है तो यहाँ पे आपको क्लिक रहने देना है। अगर आपको चाहते हैं बाय मंथ निकालना तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है बाय मंथ। तो यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे बाय मंथ पे, तो यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे मंथ आ जाएगा। तो यहाँ पे आप ईयर और अपना मंथ देके statement निकाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर लास्ट सिक्स मंथ का आप निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो निकल जाएगा। अगर आप यहाँ पे जो है अगर आप यहाँ पे जो है फाइनेंशियल यानी कि एक ईयर का निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे एक ईयर का निकालना चाहते हैं, इसीलिए हम यहाँ पे जो है फाइनेंशियल ईयर पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आप छः मंथ का निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे छः मंथ का भी निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए अगर आप सिर्फ व्यू करना चाहते हैं, statement को देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है।
तो अगर आप सिर्फ देखना चाहते हैं तो यहाँ पे अगर आपको डाउनलोड चाहिए तो यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर आपको पीडीएफ में चाहिए स्टेटमेंट तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, आप हमको पीडीएफ में चाहिए। तो अगर आपको छः मंथ का अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर आपको तीन मंथ का डिली डाउनलोड करना है तो यहाँ पे बाय मंथ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप अपना जो तीन मंथ का होता है तो आप निकाल सकते हैं। तो चलिए हमको एक साल का निकालना है तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं फाइनेंशियल ईयर। उसके बाद यहाँ पे हमको डाउनलोड पीडीएफ करना है स्टेटमेंट, तो यहाँ पे कर दिए। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है क्या करना पड़ेगा, गो वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो यहाँ पे देखिए स्टेटमेंट निकल चुका है। तो यहाँ पे पूरे आपका एक साल का यहाँ पे निकल चुका है। आप आ, किस तारीख को कितने पैसे भेजे थे, किस तारीख को कितने पैसे आए थे, आपके डेबिट हुए थे, क्रेडिट हुए थे, सारा यहाँ पे आपको डिटेल दिखाया जाएगा। तो मैं इसे जूम करके नहीं दिखा सकता हूँ, कुछ पर्सनल डिटेल भी होते हैं। तो इसी तरह से आप जो है यहाँ पे जो है अपना पासबुक निकाल सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आपको जो है अपना थ्री लाइन पे यहाँ पे यहाँ पे आपको जो है थ्री डॉट पे क्लिक करना है और प्रिंट का एक ऑप्शन है और यहाँ पे आप प्रिंट करके यहाँ पे इस पे क्लिक करके आप इसे यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करके आप इसे सेव कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे सेव कर लेते हैं और सेव करने के बाद ये मेरे फाइल में चला गया। आप ये कभी भी ओपन करके आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से आप जो है अपने खाते का जो है स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और नहीं तो आप हमें Instagram पे भी फॉलो करके बता सकते हैं।